नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका GYAN LEARNERS पर। और आज हम इस वीडियो में देखेंगे आपका क्लास 10 maths में जो आपका चैप्टर नंबर 5 चल रहा है AP Arithmetic Progression, इसमें हम कर रहे थे आपका एक्सरसाइज 5.3। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 2 तक मैं आपको कंप्लीट बता चुका हूं। आज हम करेंगे इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर 3, लेकिन क्वेश्चन नंबर 3 के केवल हम इस वीडियो में 4 पार्ट लेंगे। देयर आर 10 पार्ट। इस क्वेश्चन नंबर 3 में आपके 10 पार्ट हैं टोटल। ठीक है, तो इस वीडियो में केवल मैं अभी आपको फोर्थ पार्ट ले रहा हूं और बाकी के पार्ट आपको नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में मिलती रहेंगे। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन नंबर 3 शुरू करते हैं। इन एन AP, किसी AP में क्या दे रखा है, पहला पार्ट है गिवन ये कि फर्स्ट टर्म दे रखा है ए 5, कॉमन डिफरेंस डी दे रखा है 3, ए एन, ए एन मतलब एन टर्म या last term भी आप बोल सकते हो, 50 है। तो कह रहा है find N and S N. N मतलब how many terms in this AP and S N मतलब उन एन टर्म का सम भी निकालना है। एस का मतलब क्या होता है, सम, तो सम ऑफ एन टर्म्स। देखिए अभी तक आपको क्वेश्चन मतलब ऐसे दे रखा था लैंग्वेज में निकाल के, लैंग्वेज मतलब इस तरह से दे रखा था कि मान लीजिए कोई AP है 5 प्लस एट फिर 11 and dot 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 50, इस तरह से अभी तक आपको दिया हुआ था क्वेश्चन में। ठीक है, तो अब अभी तक क्या करते थे हम, ए हम खुद छांट लेते थे, चूज कर लेते 5 है, डी हम खुद निकालेंगे, 8 माइनस 5 करेंगे 3, and this is your last term यानी कि एन टर्म 50। ठीक है, तो पूछता था कि find the sum of 50 term, 50 क्योंकि एन 50 है ना, आई बस में यहाँ पे एक्चुअली ये ए एन है, एन नहीं मालूम बल्कि, तो find the sum of N term यानी कि एस एन निकालने के लिए बोलता था। लेकिन हमको एन भी मालूम होना चाहिए कि एक्चुअली हमें कितने टर्म्स का सम निकालना है, क्योंकि मुझे एन मालूम नहीं है। तो अभी तक क्वेश्चन ऐसा था, हमको वैल्यू छांटनी पड़ती थी यानी कि चूज करनी पड़ती थी। अब सीधा सीधा उसने किसी AP से वैल्यू उठा रखी कि उसमें क्या देखा गया, कि उसमें ये देखा गया कि फर्स्ट टर्म क्या देखा, 5 देखा, कॉमन डिफरेंस क्या मिला, 3 मिला, और last term यानी कि एन टर्म क्या मिला, 50 मिला। तो क्या निकालना आपको, find N and S N. N मतलब हाउ मैनी टर्म्स यानी कि नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं AP में, और एस एन मतलब उन टर्म्स का क्या निकालना है, सम निकालना आपको। बात क्लियर है, आपको एन भी निकालना है और एस एन भी निकालना है। तो देखिए एस एन निकालने के लिए एन तो वैसे भी आपको निकालना ही पड़ेगा, अगर आपने क्वेश्चन नंबर 2 वाला अगर आप देखा होगा तो वैसे ही करना है। ठीक है, तो देखिए हम क्या करेंगे, ए एन सबसे पहले मैं ए एन वाला फॉर्म लगाता हूँ। ए एन का वैल्यू 50 है ना, ये हमको ए एन का वैल्यू दे रखा है सिंस। ठीक है, तो ए एन का वैल्यू रख दीजिए A plus N minus one into D. आपको अच्छी तरीके से ये फॉर्मूला मैंने कई बार बता दिया, बल्कि एक्सरसाइज 5.2 तो पूरी इसी वाले फॉर्मूले पे बेस्ड है। ठीक है, ए एन मतलब एन टर्म या last term का फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D. अब यही फॉर्मूला क्यों लगाए, क्योंकि देखिए ए का वैल्यू मुझे मालूम है कितना, ए का वैल्यू 5 है, प्लस एन, एन मतलब निकालेंगे हम यानी कि कितने टर्म्स हैं, डी, डी हमको मालूम है 3, तो आराम से यहाँ से आपको दिख गया होगा एन निकल जाएगा। तो कैसे निकालेंगे देखिए, सॉल्व करेंगे, आप चाहें तो थ्री के अंदर मल्टीप्लाई कर सकते हैं या चाहें तो नहीं भी कर सकते हैं, आपको जैसा अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो थ्री के चलिए अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, three n minus plus minus minus three one जा थ्री। समझ मारी बातें। आप चाहें तो मैंने कहा फाइव को उधर ले जाएं, डायरेक्ट माइनस कर दें, फिर थ्री को अपॉन में डाल दें, ठीक है। अपनी अपनी कैलकुलेशन होती है सबकी। तो फाइव माइनस थ्री कितना आ गया आपका, टू आ गया, यानी कि प्लस का आएगा क्योंकि फाइव बड़ी डिजिट है ना, तो पॉजिटिव आएगा। टू उधर गया किसका हो जाएगा, माइनस का, तो फिफ्टी में से टू माइनस कर लेंगे, दैट इज आपका आ जाएगा फोर्टी एट। अब थ्री कहाँ जाएगा, अपॉन में, तो फोर्टी एट अपॉन थ्री। तो इसको आप बढ़िया करके कट कर लेंगे तो थ्री वन जा थ्री एंड थ्री सिक्स जा एटीन, यानी कि इस AP में कितने टर्म्स हैं, देयर आर सिक्सटीन टर्म। इतना हमें कंफर्म हो गया कि जो AP था इसमें एन का वैल्यू आ गया सिक्सटीन टर्म। तो आराम से हम क्या लगा लेंगे अब, सम का फॉर्मूला लगा देंगे, क्योंकि सम निकालना ना एस एन, तो आपको अच्छी तरह से पता चल गया होगा क्योंकि हमने इस एक्सरसाइज में क्वेश्चन नंबर वन भी कर लिया, टू भी कर लिया एंड उससे पहले Basic Concepts भी सीख लिया, क्योंकि हम क्वेश्चन नंबर थ्री में, तो आपको अच्छी तरीके से फॉर्मूला पता होगा। पीछे क्वेश्चन देख के एस एन का n upon two a plus a n. देखिए फॉर्मूला तो एक और भी होता है सम का, अच्छी तरह से आपको अगर आप मालूम होगा कि सम का फॉर्मूला क्या होता है, ये भी होता है एन बाई टू ब्रैकेट में two a plus n minus one into d, ये वाला भी होता है। एक फॉर्मूला ये होता है, एक फॉर्मूला ये बता रखा है एस एन का जो मैं लगा के दिखा रहा हूँ, n upon two a plus a n. ये थोड़ा शॉर्ट है, ए एन की जगह मैं अगर एल रख दूँ, ए एन की जगह क्या रख दूँ, एल रख दूँ, that is n term and this is last term, यानी कि एन टर्म ही last term होता है। तो एस एन की जगह मैं ये भी बना सकता हूँ formula, a plus a n की जगह एल रख दिया। भाई एन टर्म को हम last term भी बोलते हैं, कई बार आपको बता दिया। तो ये तीन फॉर्मूले लगने वाले हैं और ए, ए, जो ये ए एन है, ए एन निकालने, ये एक चौथा फॉर्मूला लग रहा है ए एन, ए एन का formula a plus n minus one into d, ये तो आपका एक्सरसाइज 5.2 से चला आ रहा है, ठीक है। तो ए एन का फॉर्मूला हमने यहाँ यूज कर लिया। अब मैं सम निकालने के लिए ये दो फॉर्मूले, ये और ये तो एक ही है, ए एन की जगह बस एल पुट कर दिया, तो मैं ये वाला फॉर्मूला लगा सकता हूँ, ये भी लगा सकता हूँ। तो मैं ये लगा रहा हूँ, क्यों, क्योंकि इसमें ए, ए का वैल्यू मुझे मालूम है फाइव है, एन, एन का वैल्यू पता चल गया सिक्सटीन, और ए एन, ए एन मतलब last term या एन टर्म भी हमको मालूम है फिफ्टी है, देखिए फिफ्टी है, क्लियर है। तो ये शॉर्ट वाला लगा दो ना, इतना बड़ा क्यों लगा रहे हो बेवजह, आप इसको भी लगा सकते हैं चाहे तो, आपकी मर्जी, लेकिन थोड़ा लेंथ ही बढ़ जाता है, ठीक है। तो इसको लगाते हैं, सिंपल सा है। तो एन, एन का वैल्यू कितना है जी, सिक्सटीन अपॉन टू, ए, ए का वैल्यू कितना है, ए का वैल्यू आपका फाइव है, देखिए यहाँ पे फाइव, तो फाइव प्लेस कर दो, प्लस ए एन का वैल्यू कितना आपका, ए एन का वैल्यू आपको फिफ्टी गिवन है, ठीक है, पचास, डन है बात। यानी कि ए एन, ए एन, एन की जगह अगर मैं सिक्सटीन रख दूं तो एक्चुअली ये सिक्सटीन टर्म है, ध्यान रखना कौन सा टर्म है, सिक्सटीन। तो इसको कट कर लो, टू एट जा सिक्सटीन इंटू, इनको अगर आप ऐड करोगे फिफ्टी प्लस फाइव तो फिफ्टी फाइव हो गया, इनको बस इंटू कर दो, वही आपका इसका आंसर हो जाएगा। एट फाइव जा फोर्टी, कैरी फोर, एट फाइव जा फोर्टी और फोर्टी फोर, तो ये इनका सम आ गया, that is S N, N, N मतलब सिक्सटीन, यानी कि सिक्सटीन टर्म का सम एक्चुअली है। कितने टर्म का सम है ये, सिक्सटीन, एन की जगह सिक्सटीन रख दिया ना हमने, तो क्लियर हो गया। तो इस तरीके से मैंने फर्स्ट पार्ट कर लिया। चलिए बढ़ते हैं सेकंड पार्ट की ओर। तो चलिए हमने ये सेकंड पार्ट नोट कर लिया। देखिए गिवन में क्या आपका फर्स्ट टर्म, देखिए आप सेकंड पार्ट अच्छी तरीके से से नोट कर सकते हैं, ये था सेकंड पार्ट, क्लियर है। तो सेकंड पार्ट करते हैं। फर्स्ट टर्म सेवन है, ए थर्टीन मतलब ए थर्टीन मतलब आपका आपका ये थर्टीन टर्म है। कौन सा टर्म है, थर्टीन, तेरहवा टर्म है, ठीक है, थर्टी फाइव। तो बोल क्या रहा है, find D and S thirteen. देखिए हमें क्या निकालने के लिए बोला यहाँ पे, देखिए डी निकालना है और एस थर्टीन यानी कि सम ऑफ थर्टीन टर्म, कितने टर्म का, थर्टीन टर्म। इसका मतलब मुझे कंफर्म हो गया कि एन का वैल्यू थर्टीन है, क्योंकि देखिए थर्टीन फिक्स हो गया ना। अभी तक क्या दे रहा था, अभी तक ऐसा था question mark S N, N, N मतलब निकालना पड़ा था कि कितने टर्म्स हैं, तो यहाँ पर तो एन की जगह पूरा पूरा रख दिया थर्टीन, इतना कंफर्म हो गया कि थर्टीन टर्म का सम निकालना है, ठीक है। तो एन यानी कि थर्टीन अगर मैं ये बोलूं तो कोई गलत बात नहीं है। इसका मतलब अगर मैं एन का वैल्यू डायरेक्ट थर्टीन लिख दूं तो कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अब देखिए डी कैसे निकलेगा, सवाल ये, पहले डी निकालना, तो डी के लिए हम ये वाला लगा रहे हैं। देखिए ए कौन सा वाला, ध्यान रखना ए थर्टीन वाला ले रहे हैं हम। ए थर्टीन का वैल्यू कितना है, थर्टी फाइव है। अब देखिए ए थर्टीन का वैल्यू आपको कई बार बता रखा है ये वाला फॉर्मूला कि हम कोई भी वैल्यू निकाल सकते हैं। एन के जगह थर्टीन प्लेस कर दो तो ये थर्टीन माइनस वन कितना हो जाएगा, ट्वेल्व डी, तो ए प्लस ट्वेल्व डी। अगर आपने फाइव पॉइंट वन देखी होगी, फाइव पॉइंट टू देखी होगी तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ रहा होगा कि ए थर्टीन को क्या लिख सकते हैं, ए प्लस ट्वेल्व डी हम लिख सकते हैं। ये एक्सरसाइज फाइव पॉइंट वन में भी ऐसा बता रखा है मैंने कि एक ट्रेंड चलता है, एक सीक्वेंस चलता है कि a plus एक डी कम हो जाता है, यानी कि थर्टीन की जगह ट्वेल्व डी हो जाएगा। अगर ये ए ट्वेल्व होता तो यहाँ पे a प्लस इलेवन डी हो जाता, अगर ये ए टेन होता तो ए प्लस नाइन डी हो जाता। सिंपल सी बात है, आप इस फॉर्मूले से भी रख सकते हो। एन का वैल्यू थर्टीन और थर्टीन माइनस वन कितना आ गया, ट्वेल्व डी। क्लियर है। तो ये शॉर्ट में भी रखा जा सकता है, आपको कई बार शायद मैंने बताया होगा पीछे एक्सरसाइज फाइव पॉइंट वन एंड फाइव पॉइंट टू में। तो ए, ए का वैल्यू रख दीजिए सेवन प्लस ट्वेल्व डी, डी निकालना है थर्टी फाइव, सेवन को तो ले जाओ क्या कर दोगे, माइनस कर दोगे, तो थर्टी फाइव माइनस सेवन करोगे तो कितना बचा आपका, देयर इज ट्वेंटी एट, ठीक है, आपका ट्वेंटी एट बैलेंस बचा। अब ट्वेल्व कहाँ जाएगा आपका, अपॉन में आ जाएगा, तो डी का वैल्यू आ गया आपका ट्वेंटी एट अपॉन ट्वेल्व। यहाँ तक क्लियर है, इसको आप कट कर ले, ठीक है। तो आराम से ये किससे कट हो जाएगा, फोर से, किससे कट हो जाएगा, फोर से, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट और फोर थ्री जा, तो डी का वैल्यू इतना कंफर्म हो गया सेवन अपॉन थ्री आ गया, तो डी का वैल्यू तो आपका कंफर्म हो गया। समझ में आ गया डी का वैल्यू कितना आ गया, सेवन अपॉन थ्री। अब आपको क्या निकालना है, एस थर्टीन यानी कि सम ऑफ थर्टीन टर्म। तो आप ये वाला फॉर्म लगा दें शॉर्ट वाला, कौन सा वाला, शॉर्ट वाला। देखिए एस एन का ये वाला फॉर्मूला एन अपॉन टू जो आपको पीछे बताया ए प्लस ए एन, ए एन। अब शॉर्ट वाला क्यों खपेगा सर, इसमें ए एन तो मालूम ही नहीं है भाई, एन की जगह अगर आप थर्टीन रखोगे तो थर्टीन पता तो आपको टर्म, ठीक है। मैंने कहा इनमें से आप कोई फॉर्म लगा लो इन दोनों में से, तो ये भी लगा सकते हैं और ये भी लगा सकते हैं, शॉर्ट वाला लगा दो क्योंकि ए एन हमको मालूम है। क्यों? क्योंकि एन का वैल्यू कितना है थर्टीन, तो ए थर्टीन का वैल्यू पता तो है थर्टी फाइव डायरेक्ट, ठीक है। तो इसको लगा दें, एन की जगह पहले आप क्या रख दें थर्टीन रख दें आराम से, एन की जगह थर्टीन, समझ मारी बात है। ए, ए का वैल्यू सेवन है प्लस एन की जगह आप क्या रख दें पहले थर्टीन रख दें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। थर्टीन अपॉन टू, ठीक है जी, seven plus A thirteen, A thirteen का वैल्यू कितना है थर्टी फाइव है, आप अच्छी तरह से पता है। इसको सॉल्व करेंगे थर्टीन अपॉन टू, इनको ऐड कर दो, थर्टी फाइव में क्या ऐड करेंगे सेवन ऐड करेंगे तो देयर इज फोर्टी टू हो गया। कितना हो गया फोर्टी टू हो गया। अब इसको आप टू से क्या कर लें कट कर लें, तो टू से कट करेंगे तो टू टू जा फोर एंड टू वन जा टू आपका ये हो गया डन। तो थर्टीन इंटू कितना बचा ट्वेंटी वन, बस इनको इंटू करनी है, आपका आंसर आ गया। थर्टीन वन जा थर्टीन कैरी वन, थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स और twenty seven, this is your S thirteen. तो देखिए डी का वैल्यू भी आ गया आपका, डी का वैल्यू ये है और एस थर्टीन आपका कितना आ गया टू सेवेंटी थ्री। धन्यवाद। चलिए बढ़ते हैं थर्ड पार्ट की ओर। तो चलिए थर्ड पार्ट हमने ये नोट कर लिया अच्छी तरीके से आपका, इधर से आप देख सकते हैं यहाँ से हमने थर्ड पार्ट नोट कर लिया। क्या गिवन है ए ट्वेल्व, ए ट्वेल्व मतलब ट्वेल्व वाला टर्म्स आपको मालूम है, एन का वैल्यू एक्चुअली यहाँ पे ट्वेल्व रखा हुआ है, एन का वैल्यू अगर आप ट्वेल्व रख देंगे यहाँ पे तो कितना हो जाएगा A plus twelve minus one eleven D, A plus eleven D, समझ में आ रहा। ए ट्वेंटी कितना हो जाएगा अगर मैं बोलूँ तो A plus nineteen D, A twenty five कितना होगा A plus twenty four D, ठीक है, बस डी में एक कम दिखाई देता है, डन है। तो ए ट्वेल्व मतलब ट्वेल्व टर्म दे रखा है, डी का वैल्यू दे रखा है, कॉमन डिफरेंस क्या निकालने के लिए बोल रहा है ए, ए मतलब first term and S twelve मतलब सम ऑफ ट्वेल्व टर्म, इसका मतलब एन का वैल्यू मालूम है ट्वेल्व है, तो एन निकालने की फिलहाल हमको जरूरत नहीं है, डन है बात। तो इधर से मैंने ये क्वेश्चन यहाँ नोट कर लिया, तो ए ट्वेल्व से ही निकला जाएगा पहले ए का वैल्यू, ए का वैल्यू निकालना तो ए ट्वेल्व से निकाल लेंगे हम। जैसे मैंने क्वेश्चन नंबर सेकंड आपको बताया ये वाला ए थर्टीन का मतलब ए प्लस ट्वेल्व डी, तो यहाँ पे ए दिया था डी निकालना था, अब इसमें डी दे दिया और ए निकालने के लिए बोल रहा है, तो डी दे दिया और ए निकालने के लिए बोल रहा है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ए ट्वेल्व का मतलब कितना हो गया A plus eleven D, confirm है यहाँ तक थर्टी सेवन। ए का वैल्यू निकालना है इलेवन इंटू डी, डी का वैल्यू कितना आपका थ्री है, तो बस हो गया आपका ए का वैल्यू सिंपल इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री और थर्टी सेवन, तो थर्टी सेवन माइनस कितना कर देंगे आप थर्टी थ्री माइनस करेंगे तो आपका ये बैलेंस बचा कितना, ये आ गया आपका फोर आ गया, तो फर्स्ट टर्म आपका सिंपली आ गया फोर, तो पहला ये तो हो गया। अब एस ट्वेल्व निकल जाएगा आपका किस वाले फॉर्मूले से, अभी बताया था शॉर्ट वाला रख लो क्योंकि एन का वैल्यू हमको मालूम है।
एन का वैल्यू ट्वेल्व है। देखिए सम ऑफ ट्वेल्व टर्म, तो शॉर्ट वाला क्यों बोल रहा हूँ मैं, शॉर्ट वाला इसलिए बोल रहा हूँ मैं फिर से क्योंकि मैं एन की जगह ट्वेल्व रखूंगा तो ए ट्वेल्व का वैल्यू देखिए मुझे मालूम है। समझ में आ रहा? कई स्टूडेंट सोचते हैं सर ए एन तो मालूम ही नहीं है, तो भाई एन की जगह आप ट्वेल्व रखो तो ए ट्वेल्व मालूम है कि नहीं है, दे तो रखा ए ट्वेल्व, ठीक है। तो शॉर्ट वाले से काम चल जाएगा। तो एन की जगह आप पहले ट्वेल्व रख दें, यहाँ भी ट्वेल्व रख दें एन की जगह, ठीक है। ए ए का वैल्यू पता है, ए का वैल्यू भी निकाला फोर, फोर प्लेस कर दो प्लस ए एन, एन मतलब ट्वेल्व, तो देखिए ए ट्वेल्व का वैल्यू पता है थर्टी सेवन, ए ट्वेल्व का वैल्यू कितना है थर्टी सेवन आपको पता है, एन की जगह ट्वेल्व रख दिया, टू सिक्स जा ट्वेल्व, सिक्स आ गया, four plus A twelve, A twelve का वैल्यू थर्टी सेवन है, तो सिक्स इनको ऐड करेंगे थर्टी सेवन में प्लस फोर करेंगे दैट इज फोर्टी वन, तो सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर हो गया, तो आपका ये आ गया टू फोर्टी सिक्स, ठीक है जी। समझ में आ गया यहाँ तक, क्लियर है। तो ये हो गया आपका एस ट्वेल्व और ए का वैल्यू तो हमने पहले ही निकाल दिया था, ठीक है। तो इस तरह से आपका थर्ड पार्ट भी हो गया। बढ़ते हैं फोर्थ पार्ट की और। तो चलिए हमने ये फोर्थ पार्ट इसका नोट कर लिया। देखिए ये आपका फोर्थ पार्ट इधर से आप नोट कर लें, ये यहीं से तो आ रहा है मैंने, ठीक है। तो ए थ्री यानी कि थर्ड टर्म दे रखा है फिफ्टीन, एस टेन मतलब सम ऑफ टेन टर्म यानी कि एन का वैल्यू यहाँ पे टेन है इसके लिए, ठीक है, इसके लिए हाँ एस टेन मतलब एन का वैल्यू टेन है, तो यानी कि सम ऑफ टेन टर्म है, ये टेन टर्म का सम है वन ट्वेंटी फाइव। तो क्या निकालना है, डी यानी कि कॉमन डिफरेंस है ए टेन, ए टेन का मतलब टेंथ टर्म निकालना, ध्यान रखना ये टेंथ टर्म है and this is sum of ten term. समझ में आ रहा, कंफ्यूज तो नहीं हो रहा कि ये दोनों में क्या अंतर है सर? इनमें डिफरेंस यही है, टेंथ वाला टर्म है यानी कि दसवां टर्म है और ये टेन टर्म का सम है, ये सम है, ये टेंथ टर्म है, क्लियर। तो यहाँ पे एन का वैल्यू टेन है, तो अगर मैं ए टेन बोलूं तो ए टेन का वैल्यू क्या होगा, अभी आपने ए ट्वेल्व का मतलब क्या बताया, A plus eleven D, A thirteen का मीनिंग क्या बताया था इस पार्ट में, ए प्लस ट्वेल्व डी, तो ए टेन का मतलब क्या हो जाएगा, ए प्लस नाइन डी। आप रख ले चाहे इस वाले फॉर्मूला एन की जगह टेन, ए टेन, यहाँ पे एन, एन मतलब ten minus one D nine D, ठीक है, टेन माइनस वन करेंगे तो नाइन डी, तो ए प्लस नाइन डी, यानी कि मुझे ए टेन निकालने के लिए तो एक तो ए का वैल्यू चाहिए यानी कि फर्स्ट सम चाहिए और एक डी चाहिए, तो डी तो निकलेगा ही पहले, तो एक ए का वैल्यू चाहिए और डी का वैल्यू चाहिए इसको निकालने के लिए, तो डी तो वैसे भी हमको निकालना ही है क्योंकि पूछ रहा है डी का वैल्यू भी निकालो। धन्यवाद। तो देखिए ए थ्री से हम एक इक्वेशन बनाएंगे पहले, ध्यान दीजिए ए थ्री का वैल्यू हमको फिफ्टीन है, तो ए फिफ्टी, ए थ्री का मतलब क्या हो जाएगा आपका, सिंपली ए प्लस कितना हो जाएगा, टू डी हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर हो रही बात है, A plus two D, A का वैल्यू भी मालूम नहीं है, डी का वैल्यू भी मालूम नहीं है, तो इसको इक्वेशन नंबर वन करके छोड़ दीजिए। अब एस टेन ले लो, एस टेन का वैल्यू ले लो वन ट्वेंटी फाइव। अब आपको अभी बताया मैंने कि एस एन का फॉर्मूला क्या होता है, इसमें आप बड़ा वाला फॉर्मूला लगाएंगे यानी कि एन अपॉन टू ये वाला फॉर्मूला लगाएं, two A plus N minus one into D. देखिए बड़ा वाला क्यों लगाना है, क्योंकि ए भी पता नहीं है, डी भी पता नहीं है, तो यहाँ से भी एक इक्वेशन बनेगी, तब जाके हम इन दो इक्वेशन को सॉल्व करके ए और डी निकाल लेंगे। तो शॉर्ट वाला ना लगाएं आप, यही वाला फॉर्मूला लगाएं, कौन सा, एन अपॉन टू, ठीक है। तो, तो देखिए एन, एन का वैल्यू कितना है, टेन, समझ में आ रहा, तो यहाँ रखूंगा मैं टेन अपॉन टू, क्लियर हो रहा फॉर्मूला। टू ए, ए का वैल्यू पता नहीं है, प्लस एन, एन की जगह क्या रखूंगा टेन, टेन माइनस वन और डी, डी का वैल्यू पता नहीं है, इक्वल टू वन ट्वेंटी फाइव। यहाँ तक डन है बात। टू फाइव जा टेन, फाइव आ गया, यहाँ बचा two A plus ten minus one कितना हो गया नाइन डी, समझ में आ गई बात, equal to one twenty five, one twenty five. Five को अंदर मल्टीप्लाई करो, सबसे बढ़िया फाइव इंटू में अपॉन में लिया हो, ये सबसे आसान तरीका है, ठीक है, बेवजह अंदर मत ले जाओ। तो वन ट्वेंटी फाइव अपॉन कितना हो जाएगा फाइव, ये फाइव नीचे उतर गया, इसको कट कर लो, तो two A plus nine D, तो फाइव टू जा टेन एंड फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो ये आ गया आपका इक्वेशन नंबर सेकंड, ठीक है। तो एक इक्वेशन ये है और एक इक्वेशन ये है, इसको आप किस मेथड से सॉल्व कर लेंगे, सबसे सरल मेथड है एलिमिनेशन मेथड, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, सॉल्विंग किस किस को, solving equation first and equation number second. तो देखिए आपको पता है किस मेथड से कर रहे हैं हम, बाय एलिमिनेशन मेथड। आपने ये चैप्टर नंबर थ्री में पढ़ा होगा एलिमिनेशन मेथड क्या होता है, ठीक है, पढ़ा ना आपने, pair of linear equation in two variable में, क्योंकि इसमें दो वेरिएबल कौन कौन से हैं, एक ए है और एक डी है, यानी कि first term and common difference. देखिए ए और डी, तो आराम से वहां पे क्या होता था चैप्टर नंबर थ्री में, ठीक है, पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन में क्या होता था आपका, एक्स एंड वाई होता था, तो एक्स और वाई की वैल्यू निकलती थी वहां पे, यहाँ पे किसकी निकलेगी, ए और डी की। तो एलिमिनेशन के लिए या तो आपका एक्स वाला काटना चाहिए या फिर वाई वाला, तो यहाँ पे या तो ए वाला काटो या फिर डी वाला, लेकिन कटेगा तभी, मतलब सब्ट्रैक्ट तभी होगा, एलिमिनेट मतलब होता है एक चीज को हटाना, तो या तो ए को हटाएंगे या डी को, वहां पे या तो एक्स को हटाते थे या फिर वाई को हम लोग हटाते थे। तो ए अच्छा है, सरल है हटाना, क्योंकि इसको केवल टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। देखिए टू ए यानी कि टू ए से टू ए तब कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, बात आई समझ में। तो इक्वेशन फर्स्ट को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, इक्वेशन फर्स्ट मल्टीप्लाई बाय, ध्यान रखना मल्टीप्लाई बाय किससे कर दो, टू से कर दो, तो पूरी इक्वेशन होगी। देखिए ये हो जाएगा टू ए यानी कि टू ए प्लस टू टू जा फोर डी, ये टू टू जा फोर डी हो जाएगा, टू फिफ्टीन जा, यानी कि आप टू के इंटू फिफ्टीन से करेंगे तो थर्टी हो जाएगा भाई, फिफ्टीन टू जा थर्टी। तो इसी से को नहीं करेंगे ए को, पूरी इक्वेशन होती है, आपको पता है अच्छी तरह से, चैप्टर नंबर थ्री आपने देखा होगा। तो टू ए टू टू जा फोर एंड टू के इंटू फिफ्टीन से करेंगे तो फिफ्टीन टू जा थर्टी हो गया। This is your equation number, नहीं बना ली, थर्ड बना ली, ठीक है, मान लीजिए। तो एक्चुअली ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट ही है, अगर देखा जाए तो बस टू का मल्टीप्लाई कर रखा है, इसके नीचे सेकंड को उतार दो, ठीक है, two A plus nine D equal to twenty five, this is your equation number second. अब इसको क्या कर दो, एलिमिनेट कर दो। तो एलिमिनेट मतलब एक चीज को हटा दो, तो मैं ए को हटा रहा था तो ए देखिए टू ए टू ए सेम हो गया, लेकिन हटेगा तभी जब मैं इसको सब्ट्रैक्ट करूंगा, तो प्लस का माइनस प्लस का माइनस प्लस का माइनस। इट मीन्स हमने साइन को क्या कर दिया, चेंज कर दिया। तो टू ए से टू ए क्या हो गया आपका, कैंसिल हो गया। अब फोर डी में से नाइन डी माइनस करेंगे तो क्या आएगा, फाइव डी आएगा, और साइन किसका आएगा, जो बड़ा है, फोर बड़ा है कि नाइन है, नाइन, नाइन किसका साइन है, माइनस का, तो माइनस का आ गया। थर्टी माइनस ट्वेंटी फाइव करेंगे फाइव आ गया, तो डी का वैल्यू कितना हो गया, फाइव अपॉन फाइव, और माइनस ये हमने ये लगा दिया, ठीक है। फाइव वन जा फाइव कर देंगे तो डी का वैल्यू आ गया आपका माइनस का वन। डन है बात। तो डी का वैल्यू कितना आ गया, माइनस वन। अब आपको अभी डी तो आ गया, देखिए एक चीज तो आ गया भाई, ए टेन निकालना है, ए टेन क्या होता है, ए प्लस नाइन डी, तो अभी ए भी चाहिए, ए मतलब फर्स्ट टर्म, तो डी का वैल्यू कहाँ पुट दो, D put on equation number first. देखिए फर्स्ट इजी है, क्यों, क्योंकि देखिए यहाँ पे ज़्यादा बड़ी डिजिट नहीं है, आप चाहे तो फर्स्ट में रख दें, सेकंड में रख दें, कोई प्रॉब्लम नहीं है डी का वैल्यू निकालने के लिए, ठीक है। तो एलिमिनेशन मेथड आपको अच्छी तरह से पता होगा, ए हटा दिया, आप चाहे तो डी भी हटा सकते हैं, लेकिन डी सेम करने के लिए इसको नाइन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसको टू से, क्यों, क्योंकि नाइन टू जा एटीन एंड टू नाइन जा एटीन, तो थोड़ा लंबा बैठ जाएगा, इसलिए मैंने सीधा ए हटा दिया। क्लियर। तो डी का वैल्यू कहाँ पुट करेंगे, इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ये वाले हम नोट कर लेंगे, A plus two D, A plus two D equal to fifteen वाली, ठीक है। ए, ए का वैल्यू निकालना है टू इंटू डी, डी का वैल्यू माइनस वन, अभी निकाला ये वाला, फिफ्टीन प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, टू वन जा टू इक्वल टू फिफ्टीन, टू उधर गया माइनस का उधर गया, किसका हो जाएगा, प्लस का। तो फिफ्टीन में अगर मैं प्लस टू ऐड कर दूं तो दैट इज सेवनटीन, कितना आ गया जी आपका सेवनटीन। इसका मतलब मुझे फर्स्ट टर्म मालूम हो गया। अब डी तो आपको ऑलरेडी निकला हुआ था ए टेन, तो ए टेन आपको कैसे मिलेगा, ए टेन, तो ए टेन का मतलब शॉर्ट बोलिए direct A plus nine D, समझ में आ गया ना कैसे। आप चाहें तो ये वाला फॉर्मूला रख दें ए एन वाला, ये एन की जगह टेन रखिए तो टेन माइनस वन क्या आएगा, नाइन ही तो आएगा, तो सीधा रख दिया मैंने ए प्लस नाइन डी, आपको अच्छी तरह से मालूम है। तो ए, ए का वैल्यू क्यों निकाला, क्योंकि मुझे ए टेन चाहिए था, ठीक है। यहाँ पे तो डायरेक्ट लिखा हुआ ना कि डी और ए टेन निकालिए, तो डी तो निकाल दिया था मैंने, तो ए क्यों निकाला, क्योंकि ए टेन में उसकी जरूरत पड़ रही है। तो ए टेन का वैल्यू, ए का वैल्यू सेवनटीन रख दो plus nine into D, D का वैल्यू कितना रखोगे, माइनस का वन, तो seventeen plus minus minus nine one जा नाइन, ठीक है। तो सेवनटीन में से नाइन माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा आपका, एट आ जाएगा। तो this is your tenth term, तो ए टेन का वैल्यू, ठीक है। तो सो हम बोलेंगे डी का वैल्यू तो आ गया था माइनस वन और ए टेन का वैल्यू आ गया था एट, ठीक है। तो इस तरह से हमने ये आपका फोर्थ पार्ट भी अच्छी तरीके से कर लिया। आप इस क्वेश्चन को दोबारा देखिए, जितनी बार आप देख सकते हैं उतनी बार देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा करने की आप खुद कोशिश कीजिए, जैसे मैंने किया, मेरे को देख देख के आप भी कॉपी पेन जरूर निकालें और इसी तरह से क्वेश्चनों को करते रहें, ठीक है। तो आई होप आपको ये चार के चार पार्ट समझ में आ गए होंगे, ठीक है। Thank you so much for watching this video.